डियर स्टूडेंट्स, वाइगोत्स्की और पियाजे की cognitive theory पढ़ने के बाद अब हम पढ़ेंगे ब्रूनर की cognitive development theory. Bruner एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट थे और इनकी जो cognitive development theory है ये भी one of the most important theory है, जिसको पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है if you are in the field of education. And इनकी थियोरी को हम कंस्ट्रक्टिविस्ट थियोरी भी कहते हैं क्योंकि वो संरचनावाद या कंस्ट्रक्टिविज्म में बिलीव करते थे। कंस्ट्रक्टिविज्म क्या कहता है? वो कहता है कि people construct their own knowledge and understanding of the world through experiencing the things. Means generally अगर हम बच्चों के सेंस में कहें कि कंस्ट्रक्टिविज्म ये कहता है कि जो लोग होते हैं या जो चिल्ड्रन होते हैं वो पहले चीज़ों को एक्सपीरियंस कहते हैं, महसूस करते हैं और महसूस करने के बाद वो खुद ही उसको जो भी उनको फीलिंग आती है उस फीलिंग के हिसाब से वो अपने ज्ञान को, अपने नॉलेज को कंस्ट्रक्ट करते हैं और उस अंडरस्टैंडिंग या समझ डेवलप करते हैं उस पर्टिकुलर वस्तु के बारे में। तो इसको हम कहते हैं कंस्ट्रक्टिव, कंस्ट्रक्टिविज्म। ब्रूनर एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट थे और इनकी जो थियोरी है उसको पियाजे की थियोरी का ऑल्टरनेटिव भी कहा जाता है। इसलिए कहा जाता है क्योंकि इन्होंने पियाजे की थ्योरी को बहुत कुछ मॉडिफाई किया था, उसमें थोड़े बहुत जिसे हम कहते हैं उसको थोड़ा एडवांस या चेंज उसमें कुछ इन्होंने किया था। इनकी थ्योरी को हम डिस्कवरी लर्निंग भी कहते हैं, जिसको हम आगे कवर करेंगे। देखिए, like Vygotsky, he explained on interaction with the environment and importance of language in child's cognitive development. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि वाइगोत्स्की की तरह पियाजे ने भी ये बोला है कि बच्चों के संज्ञानात्मक विकास के लिए एनवायरनमेंट यानी जो बच्चे का पर्यावरण है और भाषा यानी लैंग्वेज, एनवायरनमेंट और लैंग्वेज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। यानी बच्चा अपने एनवायरनमेंट के साथ, अपने पर्यावरण के साथ अंतःक्रिया करता है और अंतःक्रिया करके वो अपनी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करता है। इसके अलावा जो बच्चे के कॉग्निटिव डेवलपमेंट है उसमें भाषा का बहुत इंपॉर्टेंट इन्होंने रोल बताया है वाइगोत्स्की की ही तरह। नेक्स्ट है, according to Bruner three major aspects of constructivism are, यानी संरचनावाद के इन्होंने तीन मेजर एस्पेक्ट्स बताए हैं अपनी थियोरी में। एक है रिप्रेजेंटेशन, जिसको हम प्रतिनिधित्व भी कहते हैं। नेक्स्ट इन्होंने बोला है एक स्पाइरल करिकुलम के बारे में इन्होंने बताया है, डिस्कवरी लर्निंग के बारे में बताया है, जिसको हम बाद में कवर करेंगे। मतलब इन्होंने ये बताया है इन तीनों चीज़ों के द्वारा कि किस तरह से बच्चे चीज़ों को ग्रहण करते हैं या वो लर्न करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे रिप्रेजेंटेशन। रिप्रेजेंटेशन का मतलब क्या है? रिप्रेजेंटेशन जैसे मैंने आपको बताया कि इसको हम प्रतिनिधित्व भी कहते हैं। तो उन्होंने बोला है रिप्रेजेंटेशन क्या होता है? Modes of representation are the way in which knowledge is stored and encoded in memory. यानी बच्चा जिस तरीके से भी चीज़ों को देखकर उनको स्टोर कर रहा है, यानी अपने ज्ञान को वो जिस तरीके से जिस रूप में स्टोर करता है उस, उस जिस उस रूप को ही हम क्या कहते हैं? रिप्रेजेंटेशन या प्रतिनिधित्व कहते हैं। जैसे अगर आप मुझे सुन रहे हैं अभी तो जो भी मैं आपको बता रही हूँ उसका स्टोरेज वो आप किस रूप में स्टोर कर रहे हैं, शब्दों के रूप में स्टोर कर रहे हैं, पिक्चर्स के फॉर्म में स्टोर कर रहे हैं, तो क्या होता है, या फिजिकल एक्सपीरियंस यानी शारीरिक कुछ एक्सपीरियंस यानी जिसे हम टच कहते हैं उसके फॉर्म में आप एक्स, एक्स, उसको स्टोर कर रहे हैं। तो जिस फॉर्म में वो चीज़ जो भी आपने ज्ञान लिया वो ज्ञान जिस फॉर्म में, जिस मोड में वो स्टोर होगा उसी को हम रिप्रेजेंटेशन या प्रतिनिधित्व कहते हैं। अब प्रतिनिधित्व जो होता है, इन्होंने बोला है कि ये तीन टाइप का होता है। एक इन्होंने बताया है सक्रिय विधि के थ्रू, यानी जिसे हम इनएक्टिव मोड कहते हैं। नेक्स्ट दृश्य प्रतिमा विधि, जिसे हम आइकॉनिक मोड कहते हैं। नेक्स्ट है सांकेतिक विधि, जिसे सिंबॉलिक मोड भी कहा जाता है। नाउ एक एक करके इसको हम कवर करते हैं। सक्रियता विधि क्या है? सक्रियता विधि जो है इसका मतलब इसका मतलब है, इसको हम इनएक्टिव मोड भी कहते हैं। सबसे पहले ये जन्म से लेकर 18 मंथ तक, 18 महीने तक की होती है। इसमें वैरी भी करता है, अलग-अलग बुक्स में थोड़ा सा अलग-अलग लिखा हुआ है, कुछ में तीन साल तक भी लिखा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट is, देखिए ये जो है, ये जो इनएक्टिव मोड है, नाम से ही पता चल रहा है एक्शन वर्ड आ रहा है इसमें, एक्शन बेस्ड लर्निंग। जब बच्चा एक्शन बेस्ड लर्निंग करता है, यानी वो चीज़ों को छू कर, टच करके देखता है, कुछ करके देख रहा है, कुछ क्रिया आ रही है इसमें, तो जनरली इसमें क्या आएगी, क्रिया आएगी। यानी आपको याद रखना है कि इनएक्टिव मोड का मतलब है बच्चा कुछ क्रिया करके सीख रहा है, कुछ एक्शन करके वो सीख रहा है, फिजिकल एक्सपीरियंस कर रहा है, यानी चीज़ों को उसके सामने चीज़ें असली में प्रेजेंट हैं, उसको वो अपने शरीर से टच कर रहा है, छू रहा है। काइनेस्थेटिक या और सेंस ऑर्गन से, यानी मूवमेंट के थ्रू, टच के थ्रू, सेंस ऑर्गन के थ्रू वो उसको महसूस कर रहा है, चाहे वो आँख है, नाक है, कान है, वो मतलब उसको महसूस कर रहा है सेंस ऑर्गन के थ्रू, ठीक है। तो इसमें टच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, बच्चा छू के देखता है, हाथों से छू कर देखता है। <clears throat> दूसरा एक्शन बेस्ड होता है, तो जैसे कि बच्चे को भूख लगी तो वो रो रहा है, तो he is और she is doing some action. हाथों से खिलौने को छूना, प्लेइंग विद टॉयज, कुछ उसको उलट पुलट करके देखना, उसको गिराना, उसको पटकना। हाथ पैरों का जो मूवमेंट होता है, जैसे बच्चे अपने शू के लेसेस बांधना सीखते हैं, जो भी आप हाथों से या जो भी आप मूवमेंट या एक्शन के थ्रू बच्चे कर रहे हैं, उन सबको हम कहते हैं। जैसे प्ले वे, जैसे अगर मैं बोलूँ कि इस उम्र में क्या होता है, जैसे डेढ़ साल तक का या जब बच्चे दो साल तक के होते हैं तो क्या होता है, तो बच्चों को अक्सर चीज़ों को हाथ में पकड़ाया जाता है, हाथ में पकड़ाकर वो उसको टच करते हैं और फिर वो उसको रिप्रेजेंट अपने नॉलेज में, मतलब उससे वो जब तक छुएंगे नहीं, जब तक उसको महसूस नहीं करेंगे, वो उस चीज़ को के बारे में अंडरस्टैंडिंग डेवलप नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए इसका नाम है इनएक्टिव मोड या एक्शन बेस्ड लर्निंग। ये बहुत कुछ पियाजे के सेंसरी मोटर से मिलती जुलती है। नेक्स्ट is आइकॉनिक, आइकॉनिक मतलब something related to eyes, visual यानी जो हम आँखों से देखते हैं, जिसे हम दृश्य प्रतिमा विधि कहते हैं। इसमें क्या होता है कि ज़रूरी नहीं है कि बच्चा चीज़ों को टच करके देखे। इसमें क्या है, आप बच्चे क्या पिक्चर्स को देखकर यानी चित्रों को देखकर भी उसको अपने माइंड में रिप्रेजेंट कर सकते हैं और चित्रों को देखकर भी वो अंडरस्टैंड कर सकते हैं, उसको समझ सकते हैं। बट इसमें ज़रूरत होती है कि उनके सामने कुछ हो, उनके सामने किसी चीज़ का चित्रण किया जाए, विजुअली उनको दिखाया जाए। बच्चे क्या करते हैं, प्रत्यक्षण। प्रत्यक्षण का मतलब यहाँ पर यह है कि बच्चे चीज़ों को देखते हैं और उसका मीनिंग वो निकालते हैं कि जो सामने है वो क्या है। तभी इस उम्र में बच्चों के सामने डायग्राम्स का होना बहुत ज़रूरी है। जब तक वो आँखों से डायग्राम्स को नहीं देखेंगे, जैसे मैंने यहाँ पे देखिए बनाया है, जैसे जैसे प्लांट का अगर आप कुछ बच्चों को सिखाना चाहते हैं तो आप बताइए पहले बच्चों को कि ये होता है स्टेम, ये होती हैं ब्रांचेस, इसको ज़मीन के नीचे ये होती हैं रूट्स, और बच्चों को लेबल करके बताना कि ये रूट है। जैसे आप बताते हैं ना कि ये this is root, this is stem, these are branches, ये ब्रांचेस हैं, ये फूल है, है ना। तो इस तरीके जब तक आप बच्चों को ब्लैक बोर्ड पे डायग्राम बना के नहीं बताओगे, या इसीलिए इस उम्र में बच्चों की जो किताबें होती हैं उसमें आप देखेंगे बड़े-बड़े चित्र होते हैं। जैसे बच्चों के बच्चे कहानी होगी या कोई भी किताब होगी, उसमें काफ़ी बड़े-बड़े चित्र बनाए जाते हैं। वो इसीलिए ताकि उस बच्चे बच्चा उस चित्र को देखे और उसको देखकर अंडरस्टैंडिंग डेवलप करे। तो इस समय देखना बहुत ज़रूरी है। सो इसीलिए इस टाइम बच्चे चित्रों से बहुत अच्छा लर्न करते हैं, उसको रिप्रेजेंट करते हैं। फिर नेक्स्ट है सांकेतिक विधि या सिंबॉलिक मोड। सिंबॉलिक मोड वो होता है जिसमें बच्चे, सिंबॉलिक मतलब समथिंग एब्स्ट्रैक्ट, एब्स्ट्रैक्ट मतलब हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है, जिसको हम कहते हैं अमूर्त, यानी हमारे सामने जिसका कोई चित्र नहीं होता। यानी इस अब अब इस एज में आते आते लाइक जैसे कि दृश्य प्रतिमा विधि थी 18 से 6 साल तक की, इसमें ये भी कई बुक में वेरी है, ठीक है। वैसे ही सांकेतिक जो विधि है वो 6 साल के आगे होती है, 6 साल से जब बच्चा आगे बड़ा हो जाता है, कहीं पे 7 भी लिखा होता है। तो क्या है यहाँ पे बच्चे को अब चित्र की इतनी ज़रूरत नहीं है। अब वो क्या करता है, अब वो भाषा का उपयोग से भी वो चीज़ों को, नॉलेज को ग्रहण कर लेता है। चीज़ों के सिंबॉलिक एक्सप्रेशन, यानी चित्र की ज़रूरत नहीं है, सिंबॉलिक एक्सप्रेशन। जैसे, जैसे किसी ने बोला कि, कि चेयर, तो चेयर is एक अंग्रेजी का वर्ड है चेयर, या हिंदी का वर्ड है कुर्सी, तो कुर्सी एक सिंबल है भाई जो किसी बैठने वाली चीज़ को रिप्रेजेंट करता है। तो अगर आप बच्चे क्या होते हैं लैंग्वेज के माध्यम से भी सीख लेते हैं। चेयर का मतलब वो तुरंत समझ जाएँगे, कुर्सी का मतलब वो तुरंत समझ जाएँगे। और यहाँ पर क्या होता है, बच्चे सुनते हैं, क्योंकि लैंग्वेज क्या होती है, इसमें बच्चे सुनकर उनसे कोई कुछ बोल रहा है तो वो लैंग्वेज ऑडिटरी चीज़ों को अब वो आ, सुन समझने लग जाते हैं। इसीलिए इस उम्र में बच्चे किताब, रीडिंग बुक्स या कोई डेफिनेशन, किसी चीज़ की डेफिनेशन टीचर के लेक्चर क्लास में सुन के वो समझने लग जाते हैं। न्यूज़ उनको अगर वो सुनते हैं तो न्यूज़ को वो समझ जाते हैं कि क्या बोला गया है, किसी को वो सुना भी पाते हैं। यानी यानी क्लास में टीचर ने क्या बताया है या उन्होंने रेडियो टेलीविज़न पे क्या सुना है उसको वो वापस से रिप्रेजेंट कर पाते हैं। तो यहाँ पे ऑडिटरी is very important, यानी बच्चा यहाँ पे क्या कर रहा है, सुन रहा है।
सुन के वो चीज़ों, अपने ज्ञान को, अपने नॉलेज को रिप्रेजेंट कर पा रहा है। सो, अब क्या है, लेकिन देखिए पियाजे ने भी कुछ स्टेजेस बताई हैं, बट इन्होंने क्या है, जो <clears throat> Bruner है उन्होंने स्टेजेस नहीं बताई हैं। उन्होंने क्या बताया है, उन्होंने मोड्स बताए हैं कि इस तरह, इस इस तरह से पर्सन जो बच्चा होता है वो ये ये मोड के थ्रू अब अपनी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करता है। हाँ, उन्होंने एज बताया है कि कि लेकिन ये एज इसलिए बताया है कि इस एज में बच्चा इस तरह से अच्छे से सीख सकता है। मतलब जिस तरह से पियाजे ने बिल्कुल स्पेसिफिक बोला है कि सेंसरी मोटर इतने ज़ीरो टू टू ईयर्स होती है और pre operational two to seven या इस टाइप से, या तो वो क्या है, तो इन्होंने कोई एज स्पेसिफिक बहुत ज़्यादा जो इनकी थियरी है वो बहुत ज़्यादा एज स्पेसिफिक नहीं है, लेकिन हाँ इन्होंने एज दिया है, because as इसलिए दिया है क्योंकि उस उम्र में बच्चा उस विधि से, उस पर्टिकुलर मोड से ज़्यादा अच्छे से अपने ज्ञान को, अपनी अंडरस्टैंडिंग को डेवलप कर सकता है। फिर उन्होंने ये बताया है कि जब बच्चा मतलब सिंबॉलिक मेथड से सीखने लग जाता है तो उसके बाद तो वो क्या करता है, after a certain age the child can use all the three modes, यानी वो तीनों मोड को साइमल्टेनियसली यूज़ करने लगता है। जैसे एक बच्चा है वो इनएक्टिव तरीके से भी सीख रहा है, यानी एक्शन से भी सीख रहा है, वो आइकॉनिक यानी इमेजेस से भी सीख रहा है, और सिंबॉलिक यानी लैंग्वेज से भी सीख रहा है, यानी वो तीनों तरीकों से तरीकों से नॉलेज को ग्रहण कर रहा है। लेकिन one thing you need to remember कि कोई एक मोड ऐसा होता है जिसमें बच्चा ज़्यादा कंफर्टेबल होता है तो वो मोड वो ज़्यादा यूज़ करता है। वो एक्शन भी हो सकता है, वो इमेजेस भी हो सकते हैं, वो सिम्बल्स या लैंग्वेज भी हो सकते हैं। लेकिन इस उम्र में जो पर्टिकुलर ये जो बताया गया है, इन एजेस में बच्चे में वो चीज़ यानी पिक्चर से सीखना या चीज़ों को महसूस करके सीखना या लैंग्वेज से सीखना ज़्यादा डोमिनेटिंग या ज़्यादा मुख्य होता है, यानी उससे वो ज़्यादा बेहतर तरीके से सीख सकते हैं। Thank you so much.